Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाली हूँ bed wetting के बारे में। बहुत सारे लोगों का कमेंट आया है कि मैम मेरा बच्चा जो है वो तीन चार साल का हो गया, पाँच साल का हो गया है, लेकिन अभी भी वो बिस्तर में सूसू कर देता है, बिस्तर में टॉयलेट कर देता है। तो उसके लिए क्या करना चाहिए, उसके लिए कौन से टिप्स फॉलो करें जिस वजह से जो बच्चा बिस्तर पे टॉयलेट करता है उसको छोड़ दे, bed wetting की आदत उसकी छूट जाए, सही हो जाए। तो आज की इस वीडियो में मैं सबसे पहले बात करूंगी कि बच्चे जब सोते हैं आ, रात में ख़ास करके बच्चे टॉयलेट क्यों कर देते हैं, क्या वजह होती है कि बच्चे यूरिन रोक नहीं पाते हैं। और बच्चे, बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो रात में सोते टाइम बेड पे सुसु वगैरह कर देते हैं, तो उसकी क्या वजह है। देखिए, जब बच्चा छोटा होता है तो जो उसका यूरिनरी ब्लैडर होता है वो उस पर कंट्रोल उसका नहीं होता है, इसलिए जब बच्चे छोटे होते हैं तो बहुत ही जल्दी जल्दी टॉयलेट करते हैं। शुरुआत में तो इसलिए करते हैं क्योंकि बच्चे सिर्फ़ और सिर्फ लिक्विड पे होते हैं, तो इस वजह से और उनका जो यूरिनरी ब्लैडर है बहुत ही छोटा होता है, तो वो स्टोर नहीं कर पाता है बिल्कुल भी यूरिन को, और वो बार-बार टॉयलेट करते हैं। लेकिन जब बच्चे धीरे-धीरे बड़े होना शुरू होते हैं तो फिर वो सॉलिड फूड लेना स्टार्ट करते हैं, तब धीरे-धीरे वो जो यूरिन पास करते हैं उसमें कमी आने लगती है। और फिर कुछ दिन बाद धीरे-धीरे बच्चे रात में सोते टाइम भी टॉयलेट करना बंद कर देते हैं, क्योंकि जो उनका यूरिनरी ब्लैडर होता है उस पर उनका कंट्रोल होने लगता है और उस पर वो कंट्रोल कर लेते हैं, तो उस वजह से फिर रात में सोते टाइम भी बच्चे टॉयलेट नहीं करते हैं। लेकिन जो कुछ बच्चे होते हैं तो वो रात में सोते टाइम बड़े हो जाते हैं, चार पाँच साल के, छः साल के हो जाते हैं, सात आठ साल के हो जाते हैं, तब भी वो बिस्तर पे रात में सोते टाइम यूरिन पास कर देते हैं। तो ऐसा इस वजह से होता है कि जो यूरिनरी ब्लैडर है उसका जो कनेक्शन होता है वो माइंड से होता है, सभी चीज़ों का कनेक्शन माइंड से होता है, तो इसका भी कनेक्शन माइंड से होता है। लेकिन कुछ बच्चों में जो ये कनेक्शन होता है ये थोड़ा सा वीक होता है, तो उस वजह से जो यूरिनरी ब्लैडर पे कंट्रोल होता है कुछ बच्चों में ये चीज़ देर से डेवलप होती है और वो काफ़ी लंबे टाइम तक रात में सोते टाइम जो है बिस्तर पे टॉयलेट कर देते हैं। तो ऐसा इस वजह से होता है। तो इसके लिए आप कुछ टिप्स अपना सकती हैं तो आपका बच्चा रात में सोते टाइम टॉयलेट करना छोड़ देगा। उसमें सबसे पहले तो ये करना है कि अगर आपका बच्चा चार पाँच साल का, छः सात साल, आठ साल का हो गया है तो सबसे पहले आप रात में सोते टाइम उसको दूध देना बिल्कुल बंद कर दीजिए।
क्योंकि रात में सोते टाइम सबकी आदत होती है कि रात में बच्चों को दूध दिया जाता है, लेकिन जब बच्चे रात में सोते टाइम टॉयलेट कर रहे हैं तो अगर आपको दूध देना है बच्चे को तो सोने से एक दो घंटे पहले ही आप बच्चे को दूध दे दीजिए, वरना आप रात में सोते टाइम दूध अवॉइड करिए। आप कुछ दिन ये चीज़ आप अपनाइए, आपको फ़र्क खुद दिखाई देगा कि बच्चे ने रात में टॉयलेट करना कम कर दिया है या बंद कर दिया है। अगर आपका बच्चा एक बार टॉयलेट करता है रात में तो वो बंद कर देगा। कुछ बच्चे होते हैं जो दो बार कर देते हैं तो वो हो सकता है एक बार करे। तो इसलिए सबसे पहले दूध आप बच्चे को रात में एकदम सोते टाइम देना बंद कर दीजिए, वो आप एक दो घंटे पहले दे दीजिए। दूसरी चीज़, बच्चों को जो लिक्विड वाली चीज़ें हैं, जैसे कि बच्चे ने खाना खाया, ज़्यादा पानी पी रहा है, तो आप पानी भी बच्चे को रात में सोते टाइम कम दीजिए। कोई भी लिक्विड वाली चीज़ें जैसे जूस वगैरह है, ये भी रात में सोते टाइम बच्चे को मत दीजिए। तो पहली चीज़ तो आपको इस आदत को छुड़ाना होगा। आप बाद में जैसे कि छः महीना हो गया, साल भर हो गया, बच्चे की जब आदत छूट जाएगी तब आप ये चीज़ें फिर से कंटिन्यू कर सकती हैं, लेकिन कुछ दिन आपको ये आदत बच्चे की बिल्कुल छुड़ा देनी है। और अगली चीज़ आप ये कर सकती हैं कि आप bed wetting alarm आता है, ऑनलाइन मिलता है, आप उसको अगर ले सकती हैं तो आप उसको बच्चे के अंडरवेयर में लगा सकती हैं। और जब बच्चा सो जाएगा, लेकिन जिस टाइम बच्चा यूरिन पास करेगा तो जैसे ही वो यूरिन पास करने लगेगा वो अलार्म अपने आप बजने लगेगा। इससे बच्चे की आंख तुरंत खुल जाएगी। अगर बच्चे की आंख नहीं खुलेगी तो आपकी आंख तुरंत खुल जाएगी और आप बच्चे को तुरंत टॉयलेट के लिए ले जाएंगी। इससे कुछ दिन में धीरे-धीरे करके बच्चे की आदत छूटने लगेगी और फिर बच्चे को भी एहसास होगा, जैसे अलार्म बजेगा तो बच्चा खुद भी जग जाएगा और टॉयलेट करने के लिए आप उसको टॉयलेट में ले जाएंगी। तो इस तरह से bed wetting की आदत बच्चे की छूट जाएगी, बच्चा बिस्तर पे टॉयलेट नहीं करेगा। अगर आप ये bed wetting alarm लें तो बहुत अच्छी बात है, अगर आप नहीं लेती हैं तो आप नॉर्मल आप मोबाइल में भी अलार्म लगा सकती हैं तीन-तीन घंटे के गैप का। जैसे कि जब बच्चा आपका सोया है तो आप टॉयलेट करा के ही इसको सुलाइए, बिना टॉयलेट कराए मत लिटाइए। और उसके बाद जब बच्चा सो गया तो उससे तीन घंटे के या चार घंटे के गैप पे आप आइडिया भी कर सकती हैं कि आपका बच्चा सोने के साथ, सोने के बाद कितनी देर बाद वो टॉयलेट करता है। ये आइडिया आप तीन चार दिन ध्यान देंगी तो आपको हो जाएगा कि बच्चा जब आपका सोता है तो उसके दो तीन घंटे बाद, चार घंटे बाद कितनी देर पे वो टॉयलेट करता है। तो उतनी देर के गैप का आप अलार्म खुद सेट कर लीजिए, जिससे आप खुद बच्चे को उठा के और टॉयलेट करा दीजिए। तो जब इस तरह से डेली आप करेंगी तो बच्चे को आदत लग जाएगी और बच्चा फिर बिस्तर पे अगर उसको टॉयलेट लगेगी भी तो वो खुद ही उसकी आँख खुल जाएगी जब उसकी रोज़ आदत पड़ जाएगी इस तरह से।
ये कुछ चीज़ें हैं जो आप कर सकती हैं। इसके बाद भी अगर इतना सब करने के बाद भी बच्चे की बिस्तर पे टॉयलेट करने की आदत नहीं छूट रही है, वो फिर भी यूरिन पास कर रहा है, तो आप एक बार डॉक्टर को दिखा सकती हैं। डॉक्टर इसका कुछ ट्रीटमेंट करते हैं। आ, कुछ ऐसे हार्मोन होते हैं जब बच्चे सोते हैं, जो बहुत ज़्यादा डीप स्लीप बच्चे करते हैं, उनमें वो हार्मोन कम डेवलप होते हैं, तो उस वजह से बच्चों बच्चे टॉयलेट कर देते हैं। तो डॉक्टर उसी तरह का ट्रीटमेंट करते हैं, उस वो उस तरह की दवाइयाँ देते हैं जिससे वो हार्मोन डेवलप हो और बच्चे को टॉयलेट की आदत छूटे। लेकिन ये ज़्यादातर ये देखा गया है कि जितने दिन दवा की जाती है उतने दिन ये फ़ायदा करता है, कुछ दिन बाद बच्चे फिर से बिस्तर पर टॉयलेट करने लगते हैं। तो इसका सबसे अच्छा सलूशन यही है कि आप alarm लगा लें, बच्चे को धीरे धीरे वैसे आप ट्रेन करें कि वो अपने यूरिन पे कंट्रोल करना सीखे। आप बच्चे को समझाएं, बच्चे को डांटें बिल्कुल नहीं, क्योंकि बच्चा सो रहा है तो वो जान नहीं पाएगा, इसलिए आप बच्चे को डांटें नहीं। आ, बच्चे को आप समझाइए, बच्चे को ट्रेन करिए। सबसे अच्छी चीज़ है कि आप या तो आप bed wetting alarm ख़रीद लीजिए, उसको बच्चे के अंडरवेयर में लगा दीजिए। कुछ दिन ऐसा करेंगे तो बच्चे की आदत पड़ेगी। और अगर उसको नहीं लेती हैं, अगर आप उसको लेना हो तो मैंने लिंक उसकी डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वहाँ से भी ले सकती हैं। और अगर आप उसको नहीं लेती हैं तो आप नॉर्मल मोबाइल में alarm लगा लीजिए, तीन तीन घंटे के गैप का, या अगर दो घंटे पे आपको बच्चा कर देता तो आप उतनी देर का alarm लगाइए, जिससे बच्चे को एक ट्रेनिंग मिले। और जब आप लगातार दो चार महीने तक इस तरह से करेंगी तो बच्चे की आदत पड़ेगी और बच्चा बिस्तर पे यूरिन पास करना बंद कर देगा। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें।